हेलो एंड वेलकम एवरीवन. जैसा कि अभी हाल ही में emrs भर्ती प्रक्रिया से रिलेटेड जितने भी अभ्यर्थी हैं आ, उनके लिए एक बहुत बड़ा अपडेट सामने आया हुआ है और वो अपडेट और जो अलग-अलग जो सवाल है उन सारे सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में पूरे ऑथेंटिक सोर्स के साथ मिल जाएगा। आ, जैसा पहला सवाल आज के हमारे इस जो बच्चों के बीच में है कि emrs भर्ती पर जो स्टे लगा है उस पर अभी फिलहाल के लिए कोर्ट ने क्या फैसला दिया है, क्योंकि आप सबको पता है कि आ, किसी एक पर्टिकुलर स्टेट में कुछ शिक्षकों ने जो कि कॉन्ट्रैक्चुअल टीचर्स थे उन्होंने emrs की जो सीधी भर्ती होने वाली थी समूचे भारतवर्ष में उस पर कोर्ट में जाके अपील की थी और फिर कोर्ट ने इस पे स्टे डाल दिया था। तो अब दोस्तों पहले सवाल में आप लोग को इतना बात समझ में आना चाहिए कि अब ये स्टे हटा दिया गया है कोर्ट की ओर से। मैंने पहले भी आप लोग को ये वीडियो बनाया था कि ये जो स्टे लगा है ये एक्चुअल में बहुत ज़्यादा पावरफुल टाइप का कुछ इसमें है नहीं, क्योंकि emrs जो होता है एकलव्य रेसिडेंशियल जो स्कूल होते हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट की प्रॉपर्टीज हैं और इसमें हजारों हजार टीचर्स की नियुक्ति होनी है। स्टेट, कोई भी स्टेट गवर्नमेंट पहले इसमें आज से पहले कभी वैकेंसी हुई नहीं है, तो जो स्कूलें होती थी उनका जो रख रखाव है वो स्टेट गवर्नमेंट कंटिन्यू कर रही थी। इस बार सेंटर उसकी ओर से पूरी चीज़ों को वापस से नियुक्ति के द्वारा सब कुछ संतुलित करना चाह रहा है और कोई भी स्टेट गवर्नमेंट इतने सारे शिक्षकों का जो भी उसकी स्टेट में जितने भी emrs स्कूल होंगे, टीचिंग नॉन टीचिंग स्टाफ के सैलरी को वहन करना नहीं चाहेगी। ये मैंने पहले भी आपको कहा था। इसीलिए जो भी चीज़ें थी कोर्ट ने केस को थोड़ा सा क्या किया है, स्टे को हटा दिया गया है। हालांकि इस पे एक और चीज़ की सुनवाई है जो 17 अक्टूबर के आसपास होनी है, तो इससे एक बात तो समझ में आ रही है, वो भी बहुत जल्दी ही चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। और emrs ने आ, कोर्ट से भी ये दरख्वास्त की थी कि सर जल्दी से जल्दी चीज़ों को क्लियर किया जाए, क्योंकि सेंट्रल लेवल पे जब भी वैकेंसी आती है और जब वो डिले होता है तब उससे कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा जन समुदाय प्रभावित होता है। इस बात को ध्यान में रख के emrs की जो भी विभाग है उसने भी कोर्ट से अपने सामने के तथ्यों को रखा है और कोर्ट ने स्टे को हटा दिया है। ये बात बिल्कुल सही है। अब ये स्टे हटते ही कहीं ना कहीं भर्ती प्रक्रिया जो है कोर्ट ने आदेश दे दिया है कि आप लोग भर्ती प्रक्रिया जारी रख लीजिए, आप एग्जाम कराइए बट रिजल्ट भी निकालिए, बट जो ज्वाइनिंग है ना वो कोर्ट के आदेश के अनुसार ही होगा। जैसे कई बार आपने देखा होगा, कई बार ऐसा होता है, जैसे अभी हमारे केवीएस के एग्जाम के पैटर्न में हुआ, केवीएस में जो वर्ग तीन का एग्जाम है उसमें बीएड धारियों ने भी फॉर्म भरे, सबके मतलब काफी एक महंगा तो एक तो पोस्ट होता है, ठीक है, फॉर्म भरने में फॉर्म भरे, एग्जाम दिए, रिजल्ट भी आया, बावजूद उसमें अभी सुप्रीम कोर्ट का क्या हो गया कि डिसीजन आ गया कि जो बीएड धारी हैं वो लोग हमारे वर्ग तीन शिक्षक नहीं बनेंगे, तो उनको अब क्या किया गया, केवीएस ने अलग कर दिया। तो हमेशा एग्जाम भी लेगा emrs, रिजल्ट भी आएगा, बट जो फाइनल नियुक्ति है वो कोर्ट के आदेश के अंतर्गत होगी। तो एक बात तो क्लियर है कि बच्चों को जो एग्जाम वाला जो था टाइम वो अब यहाँ पर साफ-साफ दिखता हुआ नजर आ रहा है कि अब वैकेंसी आगे बढ़ने वाली है।
दूसरा चीज कि अगली सुनवाई का क्या प्रभाव रहेगा, तो देखो अगली सुनवाई जो इसकी है सर वो 17 अक्टूबर के आसपास की डेट है और केवल एक केस इसमें ऐसा प्रभावशाली दिख रहा है, तो आप इतना मान के चलिए कि वो भी कोई पावरफुल केस है नहीं, क्योंकि कोई भी स्टेट गवर्नमेंट ये नहीं चाहेगा कि emrs की भर्ती का, उनके सारे टीचर्स की, नॉन टीचिंग स्टाफ की सैलरी का वहन राज्य सरकार के ऊपर पड़े। सेंट्रल गवर्नमेंट के जैसे केंद्रीय विद्यालय होते हैं, नवोदय विद्यालय होते हैं, वैसे ही emrs भी एकलव्य आवासीय विद्यालय है और सेंटर ही इसको कैरी ऑन करेगी। तो ये कोई जो केस है ना, इसमें भी खास दम नहीं है। तो मान के चलिए ना कि 17 अक्टूबर को ये पूरी की पूरी जो वैकेंसी है कोर्ट केस से मुक्त होती हुई नजर आ जाएगी, साफ साफ क्लियर हो जाएगा। और ये अब बच्चों के दिमाग में ये सवाल आ रहा है क्योंकि बीच में एक र्यूमर उड़ गया था कि जो इसका एग्जाम डेट है ना सर, वो 5 और 6 अक्टूबर को होगा और 15 और 16 अक्टूबर के आसपास होगा, ठीक है। तो इस एग्जाम डेट को लेके मैं आप लोगों को एक बात साफ साफ कहना चाहूंगा कि जैसे ही इस पे स्टे लगा था, ठीक है, अभी स्टे 2 दिन पहले ही हमारे कोर्ट ने, माननीय कोर्ट ने हटाया है। तो स्टे लगने के दौरान जब भी कोई भी एग्जाम फॉर्म भरा जाता है तो इसकी कुछ चरण होती हैं। पहला एग्जाम फॉर्म बच्चे एप्लीकेंट जो रहेंगे वो एग्जाम फॉर्म फिल करेंगे, फिर एक आता है एरर करेक्शन, त्रुटि सुधार वाली विंडो ओपन होती है। यहां पर क्या हुआ, स्टे लग जाने के कारण emrs पूरी तरह से इसमें क्या हुआ था, वैकेंसीज को रोक दी गई थी अचानक से। वो जो एरर करेक्शन वाली जो विंडो है ना, वो आज तक ओपन हुई नहीं है। अब मान के चलिए कि सर आज 29 और 30 सितंबर के आसपास होने जा रहा है। अगर 5 अक्टूबर को अगर आप खुद से सोचेंगे, बहुत सारे लोग पैनिक हो रहा है कि 5 अक्टूबर को एग्जाम होगा, तो मैं एक सिरे से बोल रहा हूं कि सर नहीं होगा। कारण नहीं होने का 2-3 कारण है। पहला कारण तो साफ साफ दिख रहा है कि सर यहाँ पर क्लियर है कि अगर एरर करेक्शन वाला विंडो ही ओपन नहीं हुआ है, एरर करेक्शन का विंडो होगा अगर ओपन, कम से कम आपको 3 से 4 दिन का वहां पर समय मिलता है, ठीक है। और ये emrs अपने वेबसाइट पे जाके उसको पहले नोटिफाई करेगी। तो इस तरीके से आप मान के चलिए कि कुछ समय आप लोग को जरूर मिलेगा। अब एरर करेक्शन के बाद जितने भी स्टूडेंट होते हैं, कोई स्टेट की तो भर्ती है नहीं, सेंट्रल लेवल की भर्ती है, हजारों लाखों एस्पिरेंट इस पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो उन सभी का डाटा को समझ लीजिए मॉनिटरिंग करने के बाद आप लोग का एडमिट कार्ड बनाया जाएगा। और रूल है कि एडमिट कार्ड कम से कम एग्जाम से एक आध हफ्ता पहले ही आ जाता है। तो आप अगर आज की तारीख से जोड़ेंगे, एरर करेक्शन के विंडो में अगर 4 दिन के लिए भी ओपन हुआ, उसके बाद वो 1-2 दिन का समय लेकर एडमिट कार्ड रिलीज करेगा, तो भैया 5 और 6 अक्टूबर को तो आपका एडमिट कार्ड आना चाहिए, एग्जाम कहां से हो जाएगा? बात तो समझ में आ रही है ना। और इतनी बड़ी सेंट्रल लेवल की वैकेंसी हो रही है तो उसकी व्यवस्था के लिए नए सिरे से सारी चीजें अरेंज करने के लिए और बच्चों को बैठाने के लिए स्कूल कॉलेज सभी की व्यवस्था में भी समय लगता है, ठीक है। तो आप इतना मान के चलिए कि अगर emrs ने पेपर बना के रेडी भी रख लिया होगा तो भी किसी भी सूरत में अभी विंडोज ही ओपन नहीं हुए हैं, करेक्शन विंडो, और ना ही एडमिट कार्ड आया है, तो इन तारीखों में तो एग्जाम होने की संभावना कम है। और emrs भी 17 अक्टूबर की जो फाइनल हियरिंग है इसके ऊपर भी सारी चीजें टिकी हुई हैं। तो इतना आप मान के चलिए कि अक्टूबर के महीने में मेरे हिसाब से तो एग्जाम नहीं होगा।
अब बात ये आती है कि फिर कब होगा। तो अगर emrs बहुत जल्दी जल्दी एग्जाम भी कंडक्ट कराया यहाँ से भी, तो भी मान के चलिए कि नवंबर मिड तक में ये चीजें जाने की आसार है, ठीक है। उससे पहले अक्टूबर मंथ में तो चांसेस बहुत कम है, और नवंबर में भी देखा जाए तो स्टार्टिंग नवंबर अक्टूबर के एंडिंग में बहुत सारे हमारे प्रमुख त्योहार आ जाते हैं, तो वो त्योहार के लिए भी छुट्टियां लगती हैं, सरकारी छुट्टियां भी लगती हैं। तो इतना तो आप मान के चलिए कि ये जो अक्टूबर वाला जो र्यूमर है जिससे बहुत सारे स्टूडेंट पैनिक है, आप लोग इतना समझ लीजिए कि यहाँ एग्जाम होने की चांसेस नहीं के बराबर हैं। और emrs ने आज तक अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे ऐसी कोई भी पुष्टि नहीं की है। ये कैसे लीक हुआ है, पूरे इंडिया में इसका र्यूमर चल रहा है। चलिए ठीक है, बहुत से यूट्यूबर्स खुद बोलते थे नवंबर दिसंबर में एग्जाम होगा, कोर्ट केस हटा और आके हल्ला करने लगे कि अभी अक्टूबर में हो जाएगा। तो आप इन भ्रांतियों से बाहर रहें, आप निश्चिंत होकर तैयारी करिए। समय थोड़ा आपके हाथ में अभी भी है, बट हाँ ये चीज है कि कोर्ट केस जिस तरीके से emrs अपने जवाब को सामने रख रहा है कोर्ट के, एग्जाम होने की चांसेस बहुत जल्द है आप लोग का। हो सकता है कि इस साल के अंदर ही emrs सारी भर्ती प्रक्रिया को कंप्लीट कर ले। तो इसीलिए आप सभी बस मन लगा के पढ़ाई कीजिए। अब सबसे महत्वपूर्ण चीज है कि कम समय में क्या हो सफलता की रणनीति। तो सफलता का तो एक सीधा सीधा अर्थ यही है कि आप जितना अच्छा मेहनत करेंगे आप उतना बेहतर स्कोर करेंगे। अभी कुछ दिनों से मेरी भी जो क्लासेस थी उसमें थोड़ा सा डिले हुआ है, बट अब मैं सारी चीजें एक्सेलरेटेड मोड में लेके चलूंगा। जिन जिन बैचेस को jeet foundation classes में ओपन किया गया है वो सारी बैचेस का कंप्लीट सिलेबस बहुत जल्द आप लोग का कंप्लीट हो जाएगा within ten to fifteen days, एक एक सिंगल सिंगल टॉपिक, ठीक है। क्योंकि अब मैं थोड़ा उस पर जा जा के डेली डेली तीन तीन चार चार वीडियो रात को एडिशनली जग जग के भी मेहनत करूंगा, तो आप लोग को ये सारी सिलेबस कंप्लीट करा दी जाएगी। क्योंकि हमको भी अब ये लग रहा है कि emrs जितना एक्सेलरेटेड काम कर रहा है, विभाग अगर अड़ जाए तो फिर सब कुछ संभव है। जैसे अभी बिहार में भी आपको देखने मिला, एक लाख सत्तर हजार जैसी ऐतिहासिक भर्ती को उन्होंने दो ढाई महीने में समेट के रख दिया, फिर स्टेट का भी एग्जाम करा लिया और उसके बाद रिजल्ट रिजल्ट की भी प्रक्रिया जारी होने लग गई। तो अगर विभाग चाहे तो सब कुछ कर सकता है। कोर्ट का अगर यहां से कोई और सीन ना आए, सत्रह अक्टूबर को सारी बातें क्लियर रहें। पर दोस्तों मैं बस इतना बोलूंगा कि निश्चिंत होकर तैयारी कीजिए, टेंशन में पढ़ोगे कुछ नहीं आपका प्रॉफिट होगा। आप निश्चिंत होकर बस पढ़ाई कीजिए। अक्टूबर में किसी भी सूरत में एग्जाम होने की जीरो आशंका है, ठीक है। बहुत जल्दी भी हुआ तो नवंबर के फर्स्ट वीक तक में, सॉरी पंद्रह नवंबर तक में एग्जाम जा सकता है, अदरवाइज दिसंबर में भी जा सकता है। तो आप लोग निश्चिंत होकर पढ़ाई करें और सफलता के लिए बस इतना है कि जो लोग जीत फाउंडेशन से जुड़े हुए हैं, बैचेस अब एक्सेलरेटेड मैनर में आपकी दंदनाते हुए निकलेंगी। सारी चीजें जो जो एक एक सिंगल सिंगल टॉपिक है, मैं खुद रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहा हूं कि आज रात से ही मैं भिड़ जाऊंगा और आपकी डेली डेली चार चार पांच पांच लेक्चर कंप्लीट करा के मैं चीजों को डन कर दूंगा। मेरा खुद का टारगेट रहेगा कि अगले पंद्रह दिन में जो भी हमारे जैसे पीजीटी वाले जो पोस्ट हैं उसमें जो नॉन टीचिंग वाला जो सॉरी जो टीचिंग एप्टीट्यूड वाला जो सेक्शन है जो 80 नंबर के अंतर्गत आ रहा है, ये सारी चीजें आप लोग को कंप्लीट अपलोड करा दी जाए। जो पीजीटी के बाकी के सब्जेक्ट है जैसे फिजिक्स और केमिस्ट्री की हमारे यहाँ क्लासेस चल रही हैं वो भी मैं डन करा दूं आप लोग को, ये सारी चीजें इस डेडलाइन के अंदर ही। और hostel warden का तो भी हमने फोर एटी नाइन, नाइन्टी नाइन में पूरा बैच निकाल दिया है और वहां से आप लोग को सारी की सारी चीजें जितनी भी हैं अगले दस पंद्रह दिन में आपको समेटते हुए दिख जाएंगी। आधा से ज्यादा सिलेबस हमने कर रखा है, जो भी छुटपुट चीजें बची हुई हैं वो डन हो जाएंगी। तो तैयारी में लगे रहिए, अन्यथा इधर उधर व्यर्थ बातें करना, टेलीग्राम्स में ग्रुप में देखते रहना, आपका टाइम वेस्ट हो रहा है। एग्जाम टाइम में सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है खाली तैयारी करना। सोशल मीडिया से जितनी ज़्यादा दूरी आप बना लें उतना बेहतर है। तो बस इतना ही कहूँगा कि तैयारी में अब आपको कमी नहीं करनी है, भिड़ जाना है जोरदार तरीके से, क्योंकि विभाग भी एकदम भिड़ चुका है और बहुत जल्दी ये वैकेंसी एक बहुत पॉजिटिव वैकेंसी आप लोग के बीच में एग्जाम के रूप में दिख जाएगी। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी जितने भी लोग परिश्रम कर रहे हैं आप सब सफल होइए। All the very best.